हेलो गाइस, फिर से आप सभी का स्वागत है अपना यूट्यूब चैनल Knowledge Gainer पे। आज हम लोग बात करेंगे कोई भी आर्क का हाइट और Width से उसका डायामीटर या रेडियस कैसे निकाला जाए। रोलिंग मिल में रोलिंग के लिए जो रोल लगता है उसमें जो पास बना हुआ रहता है, राउंड का पास हो या ओवल का पास हो, तो उसका अगर आपको हाइट और Width पता है तो उसका रेडियस आप आसानी से निकाल सकते हो। जैसे इस पिक्चर में दिया गया है, जे आर्क का Width है डब्ल्यू और उसका डीप यानी हाइट है एच, तो इसका अगर हम लोग डायमीटर निकालेंगे कैसे निकालेंगे, और वीडियो के एंड में आसान टेक्निक बताएंगे इस चीज़ को निकालने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। पकड़ लेते हैं आर्क का Width है टू डब्ल्यू, देन उसका हाफ Width कितना हो जाएगा टू डब्ल्यू बाई टू यानी डब्ल्यू। आर्क का depth पकड़ लेते हैं एच और आर्क का रेडियस पकड़ लेते हैं आर। तो अभी इस ड्राइंग में जो त्रिकोण बन रहा है उसको हम लोग अगर बाहर निकाल के लाए तो उसका तीन बाजू हमको मिल रहा है। एक नीचे वाला जो बाजू है वो की है हाफ Width डब्ल्यू, और दूसरा जो खड़ा बाजू है उसको हम लोग एस पकड़ लेते हैं, और तीसरा जो बाजू है वो तो है सर्कल का रेडियस यानी आर। एस और एच को अगर पूरा मिलाएंगे तो वो भी सर्कल का रेडियस हो रहा है यानी आर। तो हम लोग एस को लिख सकते हैं आर माइनस एच। तो अभी हम लोग इस त्रिकोण में पिथागोरस थ्योरम के हिसाब से लिख सकते हैं R square is equal to W square plus S square और R square is equal to W square plus R minus H का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। तो R square is equal to कितना हो जाएगा W square plus R minus H का होल स्क्वायर, इसको ए माइनस बी का होल स्क्वायर फार्मूला में डालेंगे तो आ रहा है R square minus two R H plus H square. Two R H को हम लोग इस साइड लेके आ गए, two R H is equal to W square plus H square. R square और आर स्क्वायर दोनों साइड से कट गया, तो टू आर is equal to हो रहा है W square plus H square divided by H. तो टू आर is equal to हो रहा है H plus W square by H, और टू आर मतलब होता है डायामीटर, क्योंकि रेडियस का डबल हो जाता है डायामीटर सर्कल के। आप एग्जाम्पल के द्वारा समझते इस चीज़ को। मान लीजिए आर्क का जो Width है सिक्स पॉइंट नाइन है, तो हाफ Width कितना हो जाएगा six point nine divided by two यानी थ्री पॉइंट फोर फाइव। आर्क का depth है तीन, देन डायामीटर कितना होगा, आर्क का depth प्लस हाफ Width गुना half width divided by depth. तो इस फार्मूला में पुट करके हम लोगों को मिल रहा है सिक्स पॉइंट नाइन सिक्स। इस आर्क का डायमीटर हुआ सिक्स पॉइंट नाइन सिक्स, जो भी यूनिट रहेगा उसके हिसाब से। अब आसान तरीका, सबसे पहले चौड़ाई को आधा करो, तो चौड़ाई था सिक्स पॉइंट नाइन, उसको आधा कर देंगे थ्री पॉइंट फोर फाइव। फिर जो आया उसे उसी के साथ गुना करना है, मतलब थ्री पॉइंट फोर फाइव गुना थ्री पॉइंट फोर फाइव यानी इलेवन पॉइंट नाइन। फिर जो आएगा उसे डिप के साथ भागा दो, यानी इलेवन पॉइंट नाइन आया था, eleven point nine divided by three dip जो था तो थ्री पॉइंट नाइन सिक्स। लास्ट में जो आया उसको डिप के साथ फिर जोड़ दो, यानी three point nine six plus three यानी सिक्स पॉइंट नाइन सिक्स। ये हो गया आसान तरीका। गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, और अगर कुछ डाउट रहा तो कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।